फ्रेंड्स MS access में update query alert disable और एनेबल कैसे कर सकते हैं? तो ये एक सैंपल क्लाइंट टेबल है, आप देख सकते हैं डिटेल्स फील्ड है और ये टिकट कोड अपडेट किया है मैंने। तो इस टिकट कोड को किस तरह अपडेट किया है तो इसके लिए मैंने एक अपडेट क्वेरी तैयार किया है और डाटा एंटर करने के लिए ये टिकट रिजर्वेशन एक फॉर्म तैयार किया है। यहाँ देख सकते हैं टिकट नंबर अपडेट हो चुका है। बट अभी मैं यहाँ एक न्यू क्लाइंट नेम टाइप करके अपडेट कमांड की मदद से मैं अपडेट क्वेरी क्रिएट करूँगा और क्वेरी अपडेट कमांड बटन की मदद से मैं टिकट नंबर को अपडेट करने वाला हूँ। ठीक है, अगर मैं चेक इन करता हूँ तो ये भी एक कमांड मैंने क्रिएट किया है। क्लिक ओके, ये अपडेट हो चुका है रिजर्वेशन। नेक्स्ट अगर इसको क्लोज करके क्लाइंट टेबल में जाता हूँ तो यहाँ देख सकते हैं ये टिकट कोड अपडेट नहीं हुआ है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, अपडेट क्वेरी में क्लिक करना है। जैसे हम लोग अपडेट क्वेरी में डबल क्लिक करते हैं तो कुछ सम एक्सेस सेस अलर्ट आ जाता है, बट अभी हम लोग को वो मैसेज अलर्ट disable करना है। तो उसके लिए क्या करना होगा, डिजाइन व्यू में जाना है और ये फॉर्म में एक कमांड तैयार करना होगा जो मैंने ऑलरेडी तैयार किया है कमांड, और कमांड ने मैंने दिया है C M D update. Next on click event procedure code में गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइप किया है doc M D open query update query under double quotation comma comma एक रीड ओनली, उसके बाद एंड सब। तो नेक्स्ट क्लोज करके अगर मैं इस कमांड को रन करूँगा तो आप किस तरह ये मैसेज देखने को मिलेगा। क्लिक अपडेट क्वेरी देख सकते हैं ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेस अलर्ट है अपडेट क्वेरी का, you are about to update three और टू रिकॉर्ड्स, ऐसे मैसेज आ जाता है। बट मुझे ये मैसेज अलर्ट को disable करके मुझे डायरेक्ट अपडेट करना है। तो देन कैसे करना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये बटन में क्लिक करने के बाद ये अपडेट हो गया। तो सेम वे अपडेट हो जाएगा, बट इस मैसेज अलर्ट को disable करना है। तो कैसे करना है, ठीक है, तो इसके लिए आपको फिर से जाना होगा क्लाइंट फॉर्म में, right click the mouse, click design view. Next आपको फिर से जाना है ये अपडेट कमांड बटन में, इवेंट प्रोसीड्यूर कोड में जाएंगे। तो अभी यहाँ पे ये जो doc M D set warning false code है, इसको विजुअल करना है। Next doc M D set warning true करना है। तो ये एक first set warning off code है और ये सेट वार्निंग ऑन कोड है। तो इस तरह से अगर आप ये कमांड अपडेट बटन में ये कोड लगाएंगे, नेक्स्ट अगर इस अपडेट बटन में क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं कोई भी अलर्ट नहीं आया है, क्योंकि मैं ये मैसेज अलर्ट को disable किया है। बट इस फॉर्म को अगर क्लोज करके देखेंगे कि टिकट नंबर अपडेट हुआ है या नहीं, तो पहले एक रिकॉर्ड एंटर कर लेते हैं। क्लाइंट नेम सपोज मैंने टाइप किया है Kiran Das. Next check in किया है, रिजर्वेशन अपडेट सक्सेसफुली हो गया है। नेक्स्ट अभी मैं ये टिकट नंबर को अपडेट करने वाला हूँ, ठीक है। तो क्लिक क्लोज। तो पहले चेक करेंगे क्लाइंट टेबल में जाके, देख सकते हैं यहाँ पे किरण दास का कोई टिकट नंबर अपडेट नहीं हुआ है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये अपडेट कमांड बटन में क्लिक करना होगा, ठीक है। क्लिक अपडेट कमांड बटन। तो देख सकते हैं यहाँ कोई मैसेज अलर्ट नहीं आया है क्योंकि मैं मैसेज अलर्ट को disable किया है। बट अभी देखेंगे ये रिकॉर्ड अपडेट हुआ है या नहीं। Next go to the Kiran Das. देख सकते हो फ्रेंड ये टिकट कोड अपडेट हो चुका है। तो अगर आप इस तरह से मैसेज अलर्ट को disable करना चाहते हो तो इस तरह से आप ये मैसेज अलर्ट को disable कर सकते हैं। अगर आप मैसेज को शो करना चाहते हैं तो भी आप शो कर सकते हैं। जैसे आप अपडेट में क्लिक करेंगे तो इस तरह से सक्सेस टिकट कंफर्म सक्सेसफुली अगर मैसेज लाना है तो कैसे करना है, go to the design view. Next ये सेकेंड अपडेट कमांड में जाना होगा, ठीक है। उसके बाद इवेंट प्रोसीजर कोड चेक करेंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ये कोड एंटर करके रखा है। तो देख सकते हैं फ्रेंड मैंने किस तरह से ये update query alert code को एंटर किया है। Set warning off code doc M D set warning false और ये doc M D open query मैंने अपडेट क्वारी नेम दिया है। उसके बाद वेरिएबल डिक्लेरेशन किया है, टीम एम सी आई इसे नेम दिया है एक। उसके बाद M C I equal to message box ticket confirm successfully V B information success. उसके बाद doc M D set warning true किया है, ठीक है। और ये डॉक एम डी रिक्वायरी को मैं हाइड करूँगा तो हाइड किया है। नेक्स्ट क्लोज द कोड. तो इस तरह से आपको ये अपडेट कमांड में सेम कोड यूज़ करना है। उसके बाद कोड को सेव करके अगर क्लोज करेंगे, उसके बाद रन करेंगे तो किस तरह से आप ये मैसेज अलर्ट देख सकते हैं। Follow my video. Next click open to client form. तो एक क्लाइंट नेम टाइप कर लेते हैं, लाइक मैंने टाइप किया है तानिश सिद्दीक, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये क्लाइंट नेम टाइप करना है। उसके बाद ये मैंने चेक इन किया है, रिजर्वेशन सिस्टम अपडेट सक्सेसफुली। अभी मैं टिकट नंबर को अपडेट करने वाला हूँ अपडेट कमांड की मदद से, ठीक है। तो पहले फिर से फिर से चेक करेंगे क्लाइंट नेम नंबर अपडेट हुआ है या नहीं। अपडेट नहीं हुआ है तो आपको फिर से जाना होगा अपडेट कमांड बटन में।
Click update command. तो देख सकते हैं ये मैसेज अलर्ट आ गया है जो मैंने अभी भी ऐड किया है, ticket confirm successfully. Next close the form. तो अभी चेक करेंगे, go to the client table Tanish Siddique. तो देख सकते हैं फ्रेंड ये टिकट नंबर अपडेट हो चुका है। तो इस तरह से आप ये एक्सेस फॉर्म में अपडेट क्वेरी का अलर्ट मैसेज डिसेबल और एनेबल कर सकते हैं। फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you for watching.